तो आज में बनाने वाली हूं मौंग डाल के मसारफ पूरी तो यहां पे पूरी बनाने की हमने लिए आधा का पी यह मौंग डाल को भीगा दिया था दो घंदा पहले तेचे से मसलब भीग चुकी है यह देख सकते हैं इसमें एक पे यह दिखाते कि इसको आचे डिखाते हैं तो यहां में दो लेना है अंटेफ बंहां से एक मसाल है दीक दिखा दे mec रिया थे तो यहां मैंगें डिखा देई रखेंड़ कह ज़ाएवाव पहली दो भीज्छी दो आपके पीश्पून गेह लादी आ बसाटा के कि अगर आपके पास नहीं तो चात मसाला डाल दिए अगर गी नहीं तो एक चमाश आप लेमन यूस डाल सकती है ौकिंगे आपके वहीं हम आपने हर शून नमक और पांच मज़ लें लेहां गरम मसाला यहां पे लिया हुट चंम्मस के 3 लेपे टाल सुची那麼 तेन विर्शी लिया है एक इंचा अध्डरा के टॉकड़ा और गंदिंट ब्रेख से लपनिट चीमस एसेट भारिक मास शूफि Tudia यहां से बई सूपी पाइर हमने सूपी हिरा हैं उसमें डालेंगे कि अधा कप पानी हुआ उटेजिला चौना खान इसको इसमें ढाल देंगे अब इसमें हमने स्ब्सक्राफ और जो और दस मिनट के लिए छोड़ देंगे तो तकि रवा भूल जाए जब फूल जाएगा तो इसको रच्छा जाएगा इसको रच देना बहुत जरूरी है तो यह हां पिश्को दस मिनट हो गया है तो यहां पर आधी चमल डाल रही हूं अजवाइन क्रेश्ट किया हुआ है हमने तेवली स्पून डालूंगे इसमें सफेद तील से बहुत अच्छा टेस्ट आता है यह है वन्डी स्पून क्रिस्ट क्रिस्ट क्या हुआ है कसूरी मेती तो इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके आटा डालूंगे इसमें और एक मुठी समें जाएगी बारीकटी हरी तहनिया ढ़ुकि दौलेंगे इंचरा इंच्छ यख ऑप और इसको गुंड लेंगे एक साथ पूरा नहीं डालैंगे जातना लगेगा इतना डालेगई बिना पानी कि आपको गुंड़ nor है पानी बिलकुल इसमें नहीं डालना है आपको तो हमें एक idoस्बूर चम्मााalब तेल दारहा है अब तेल में इसको गुंद लेंगे ताटी जो है इतरा सबून के आपको दिखा दी हो यहां के जो है जिसे में फोड़ी ओ पराठे का आठा गुंती बिल्कुल वैसे ही हमें गुलना है पानी बिल्कुल नहीं डालेगा जब आप डाल पीसे गए तो यह जो है हम यह जो आध्य कपस आधम होता है इस से एमने डाला ही ए फोड़ी कप आठा लगा अगर आप जादा पानी डालेगी तो आथ आप का लग जाएगा फिर अपो जयान दखना है झाल पानी दालेगे स्ट चार टेबली स्पून पानी डालेगा और उस ही मैं यह एक हुंद द और मलकर मसूर को बना सकती हैं चने कि बीगा कि इसके बहुत अच्छा बनता है अरे मुन का इसी तरह से पुरी बना या इसका पराथा बना रही है और दही अचायर के साथ का सकती है जो चीज से आपको अच्छा लगे चलिए में इस विशोटी बोलियां बना लेती हूं तो यहां पी दिखिए मेरे जो है लोईया बन के रेड़ी हो चुका है और इस मिसमें सा पूरी पूरी नहीं उऔर चैस साथ पूरी यां फॉराइ करूंगी और मैं आपको सर्फ करके डिखा तो आप जो है मेरी वीडियो के लाश तक देखा करें प्लीज और लाश तक देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा ओके चलते हैं इसके नेक्स प्रोसेस के लिए तेल गरम हो रहा है पूरी तरनीटी तो मैं उससे पहले मैं रायता को तयार करें तो यहां पी हमने लिया है दो कप देखी जाड़ की मैसरिस ब्सकुलिंदे दो कफ है और यहां विडियरा सबस्चाहं सबस्क्रेटु यहां पाओच यमठ, पाष्यमच कालीय मिरीच आधि चमच नमाक र Хотश मा समें लिया है काला नमाक आधि टीसपून हमने लिया है यहे लाविय मिस्ट सबस्स कर दू कस यहां लिए हैं 2 गाजर, कर दू कस के हैं चाहर टेबल इस्पोन पानी टाल के इसको गजो डोल कर द लिया है बिल्कुल इसमें पानी नहीं है आप देख सकती हैं और यहां पे हमने तड़का के लिए लिए हींग और कड़ी पते और दो मिर्ची और वंटी स्पूल हमने लिए जीरा तो सबसे पहले चलें सारे मसाले मिला लेती हूं तो यहां भी देखिए हमने जो है डाल दिया है गाज बिल्कुल परफेट है अगर आपको ज्यादा पसंद है तो थोड़ा ज्यादा डाल दीचिए यहां पर देखिए हमने दो टेल डाल दिया और इसमें डाल दूंगी मिर्ची करीपता एंड जीरा रुख के डालिंगी मैं इसमें नहीं रुख डाल दिया लिए विसमें दूंगी मैं जूंग अधितर दूंगी है तो अब ये तड़का जो हमने बनाया है युप के देल एक ह्टिया देखिए लाग रहना है यम्मी मेरा राइता तो यहां पर मेरे जो हे कायरत यानी ग्याजर काूरायता तड़का दाल बिल्कु पूरी तलन लेते हो यहां पे देखें आपको मोती पतली जिससे रखना चाहिए तो आप रख सकती हैं तो हमने चेकले पे थोड़ा से तेल लगा ले लगा लिए फिर अगर आप चीने तो सुखा आटा लगा कर भी बैल सकती हैं तरह देख लिए तोड़ा से आठाटा डाल के तेल गरम हुआ कि नहीं तो तेल गरम हो गया है तो मैं इसमें । अपनी पूरी डाल देगे अभी इसी तरह से हम सारे पूरी बेल लेंगब और ठीर पूरी इत जहें पूरी है तो पड़ी हो उपपे तार ही हम आपगे आमकल फूरी तो पूरी बनकर रेड़ी हुए हए म मैं चरक हा कर Kre limited भी दिखा sabi video जुळा चाकी नियां चानी करूंगी कैसा बना है और मैं करूंगी एक लोग से वह है मेरे हस्बेंट जी थोड़ से चिक करके बते हैं तो यह देखिए यहां पी होती है मेरी वीडियो क्लास मेरी वीडियो क्लास तक देखिए करें प्रीज मेरी वीडियो क्लाइक से कमेंन सिस्क्राइब कर दिया करें और अच्छा माशेयल बहुत अच्छी पुंपोही और बिस्करी अस्तिजाद आपकी पुरिया बनी है और आजाज का तो माशेयल जवागी माशेयल फिर विल्यानी बनाना तो यही राचा बनाना बहुत बशेश का पासा अच्छा चलिये अलाह आपीस